ये क्वेश्चन GATE 2013 में पुट हुआ है। देखो इसमें क्या कह रहे हैं, which of the following is not logically equivalent to, ठीक है, नॉट, ओके, तो फॉर्मूला क्या है, not there exist x for all y alpha and for all z beta. अच्छा जी, तो इसके नॉट इक्विवेलेंट बताना है हमें। तो सीधी सी बात है, देखो भाई नॉट हमें किसी भी ऑप्शन में नजर नहीं आ रहा है, इसका मतलब हम इस नॉट को अंदर ले गए होंगे, ठीक है। तो आप भी फटाफट अंदर लेके जाओ और सॉल्व करने की कोशिश करो। तो देखो भाई नॉट अंदर लेके जाएंगे तो क्या बनेगा ये, फॉर ऑल एक्स, ठीक है। अच्छा जी, फिर इस पूरे का नॉट हो जाएगा, तो पूरे का नॉट आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। ये एक किस्म से इसको पी मान लो, इसको क्यू मान लो, तो पी क्यू बार क्या होता था भाई, P bar plus Q bar, है ना। डी मॉर्गन्स लॉ से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो P bar plus Q bar मतलब इसको बार करो, तो इस पे बार करोगे तो ये क्या बन के आएगा भाई, there exist y not alpha, है ना, और there exist z not beta, ठीक है, ओके। चलो अब पहले तो ये देख लो, ये फॉर्मूला है किसी कोई ऑप्शन में, देखो भाई for all x there exist y not alpha और there exist z not beta, ठीक है जी। तो नॉट इक्विवेलेंट पूछे ना, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया। अच्छा जी, अब और देखो, अब आपको ये भी याद आ रहा होगा पी बार प्लस क्यू क्या होता है भाई, पी इंप्लाइज क्यू। तो यहाँ पे इम्प्लीकेशन वाले ऑप्शंस है ना, तो इम्प्लीकेशन वाले भी आप बहुत जल्दी चेक कर सकते हैं। तो पी बार प्लस क्यू करो, तो इसका मतलब इसका बार करो, इसका बार करोगे तो क्या बन के आएगा ये, फॉर ऑल वाई अल्फा, है ना, implies there exist z not beta, समझ गए ना, पी बार प्लस क्यू, तो that is P implies Q. तो इसका बार किया हमने, तो for all y alpha implies ये एज इट इज हमने लिख दिया। तो ये ऑप्शन है कहीं, देखो भाई for all y alpha implies there exist z not beta, तो ये ऑप्शन भी गया। अच्छा जी, अब इनको हम फ्लिप भी कर सकते थे, है ना, क्योंकि ये ऑप्शन कुछ ऐसे नजर आ रहा है, for all z beta implies there exist y not alpha, है ना, तो इसको आप फ्लिप कर सकते थे क्योंकि और है और इस कम्यूटेटिव, तो फ्लिप कर देते तो ये क्या बन के आता भाई, फॉर ऑल एक्स, ठीक है, आई थिंक आप समझ रहे होगे, for all x there exist z not beta और there exist y not alpha, है ना। तो बस वही बात है, P bar plus Q, P bar plus Q क्या होता था, पी इंप्लाइज क्यू, तो फॉर ऑल एक्स, तो इसका नॉट करो, नॉट करोगे तो क्या बनेगा ये, for all z beta implies there exist y not alpha, ठीक है। देखो ये ऑप्शन मैच हो गया, तो इसको भी हटाओ, तो ऑब्वियसली नॉट इक्विवेलेंट का था, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक है। तो ऑप्शन ए को अगर आप चाहो तो सॉल्व करके देख भी सकते हो, ये क्या बन के आएगा भाई, देखो फॉर ऑल एक्स, तो हम क्या कह रहे हैं, पी इंप्लाइज क्यू है ना, तो पी बार प्लस क्यू होता है, तो पी बार करो, तो पी बार करोगे तो क्या बन के आएगा, फॉर ऑल जेड बीटा और फॉर ऑल वाई अल्फा, ठीक है। ये तो है नहीं, ठीक है, आपको देखते समझ में आ रहा होगा, तो ये ऑप्शन हमारा मैच नहीं कर रहा है, तो फाइनली ए इज करेक्ट, ठीक, क्योंकि ये इक्विवेलेंट नहीं आया, ठीक, ओके, चलिए ठीक है।
GATE 2014 का क्वेश्चन देखो, ये इंग्लिश सेंटेंस गिवन है, not all that glitters is gold, और हमें बताना है प्रेडिकेट फॉर्मूला जो कि इसको रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, वही हमने लिखा है represented by which formula. Okay भाई, तो देखो सीधी सी बात है, हम इसको पहले चेंज कर लेते हैं फॉर्मूले में और फिर हम लोग मैच कर लेंगे कौन सा ऑप्शन मैच करता है। देखो तो हम क्या करेंगे इसके लिए, आपको शॉर्टकट याद आ रहा होगा, all that glitters is gold, पहले हम इसको चेंज करते हैं और उसके आगे नॉट लगा देंगे, तो यहाँ नॉट लगा लेते हैं और फिर हम सॉल्व करते हैं all that glitters is gold. All that glitters is gold कैसे लिखेंगे, for all x glitters x implies gold x, है ना। तो बहुत सिंपल फॉर्मूला है, आप डायरेक्टली इसको लिख पा रहे होंगे। अगर आपको ये सब समझ नहीं आ रहा है कि मैं कैसे सॉल्व कर रहा हूं, तो पहले मेरा practice question on translation, practice question on translation part 1, ये वीडियो देखो, उसमें मैंने ये सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया और सारे शॉर्टकट्स आपको समझा रखे हैं। वैसे मैं आपको बता देता हूं, मैंने प्रैक्टिस क्वेश्चन ऑन ट्रांसलेशन के चार पार्ट्स बना रखे हैं, पार्ट 1 2 3 4। तो ये चारों पार्ट आप देख लो, तो कोई भी GATE का क्वेश्चन आ जाए ट्रांसलेशन का, मैं गारंटी के साथ बोलता हूं आप उसको सॉल्व कर जाएंगे, क्योंकि मैंने वो बहुत ध्यान से और बहुत आराम से कॉम्प्रिहेंसिव स्टाइल में वो वीडियोस बनाए हैं। हर एक क्वेश्चन सॉल्व होगा, मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूं, ठीक है। तो पहले मेरी सजेशन है आप ये चारों पार्ट्स देख लो, थोड़े बड़े हैं वो, लगभग एक एक घंटे का टॉपिक्स हैं ये सारे, बट पार्ट 4 छोटा है, उस, वो 8-10 मिनट का है शायद। बट मेन बात यह है कि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे ट्रांसलेशन के, और कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप बड़े आराम से GATE का सॉल्व कर जाएंगे, ठीक है। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। तो थोड़ा सा टाइम लगा लो, वो कर लो, और फिर आप खुद से GATE के क्वेश्चन सॉल्व करने बैठेंगे तो एक एक क्वेश्चन आपसे सॉल्व होगा, ठीक है। चलो फिर भी मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा मैंने आपको बता दिया है। ओके, तो देखो भाई अब मैच करते हैं। तो एक बात ये देखो, यहाँ पे ना इन्होंने कॉलम्स लगा रखे हैं, तो कॉलम का भी वही मतलब है, कुछ नहीं, आप सिंपली समझ सकते हैं ब्रैकेट्स नहीं और कुछ नहीं, ठीक है। ओके, तो नॉट फॉर ऑल एक्स हमने लिखा है, बट यहाँ नॉट वाला कोई ऑप्शन है ही नहीं, तो आप समझ रहे होगे हम नॉट को अंदर लेके जाएंगे। हाँ जी, तो इसको अंदर लेके जाओ तो कैसे करोगे, नॉट फॉर ऑल एक्स मतलब देयर एग्जिस्ट एक्स। अच्छा, ये चीज मैं आपको काफी बार बता चुका हूँ, पी इंप्लाइज क्यू क्या होता है भाई, पी बार प्लस क्यू। तो पी बार प्लस क्यू का बार हमें करना पड़ेगा ना, क्योंकि नॉट हम अंदर लेके जाएंगे तो पूरे पे बार लग जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा भाई, पी क्यू बार, है ना, डी मॉर्गन्स लॉ से। तो पी क्यू बार होएगा तो मतलब हम कैसे लिखेंगे, there exist x glitters x and not gold x, ठीक है। ओके, तो अब देखो, अब कोई ऑप्शन मैच हो रहा है, अब I think option D match हो रहा है, ठीक है। तो option D is correct, there is glitter x and not gold x. तो आजकल एमएसक्यूज आ रहे हैं ना, तो एमएसक्यू को हैंडल करने का बेस्ट वे मैंने आपको काफी बार बताया है। जब भी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो तो पूरा डीप एनालिसिस के साथ सॉल्व करो, मतलब हर एक ऑप्शन को चेक करो और देखो कि वो गलत है तो गलत क्यों है, हमें ये सब पता होना चाहिए। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट, ये हम देख चुके हैं, बट स्टिल बाकियों को भी देखते हैं कि वो गलत क्यों है। तो पहला ऑप्शन देखो क्या कह रहा है, for all x glitter x implies not gold x. इसका मतलब क्या होगा, Everything that glitters is not gold, ठीक है, मतलब जो भी ग्लिटर करती है वो गोल्ड नहीं है। अच्छा, दूसरा ऑप्शन देखो, for all x gold x implies glitter x, इसका मतलब everything that is gold glitters, ठीक है, मतलब जो भी गोल्ड होगा वो ग्लिटर करेगा। और सी ऑप्शन क्या कह रहा है, there is x gold x and glitter x and not glitter x, तो इसका मतलब क्या होगा, something is gold and it does not glitters, ठीक है। तो आई थिंक समझ गए होंगे, ये सब ऑप्शंस भी हमने चेक कर लिए हैं। तो just for the sake of practice मैंने आपको बताया और कुछ नहीं। वैसे अगर एमसीक्यू होता तो हमें टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं थी, हम तो सीधा डी पे टिक लगा के भाग सकते थे, बट वही बात है एमएसक्यू आ रहे हैं तो एमएसक्यू के चक्कर में फिर हमें सारे ऑप्शंस चेक करने पड़ रहे थे, ठीक। ओके चलिए ठीक है। gate 2014 का क्वेश्चन देखो, not all rainy days are cold. मैंने अभी आपको ऐसे पढ़ाया था, ये gate 2014 का हमने अभी क्वेश्चन देखा था, not all that glitters is gold, वो सेट 1 में आया था, ये सेट 2 में आया है, ठीक है। ओके, तो बिल्कुल मिलता जुलता क्वेश्चन है, ज्यादा मेरे को इस पे खींचना नहीं चाहिए, मैं सीधे सीधे बताऊंगा आपको। देखो भाई, all rainy days are cold, इसको कैसे लिखोगे, for all D rainy D implies cold, है ना, कोल्ड डी, ओके, और नॉट लगा हुआ है तो हम सीधा यहाँ पे नॉट लगा देंगे, ठीक है। तो अब वही बात है, ऑप्शन की हम मैचिंग करने जाएंगे तो देखेंगे भाई नॉट कहीं है नहीं, तो नॉट को हम अंदर लेके जाएंगे तो क्या बन के आएगा, देयर एग्जिस्ट डी। अब वही बात है, पी इंप्लाइज क्यू का नॉट कैसे निकलता था, पी क्यू बार से, तो क्या आएगा, rainy D and not cold D, ठीक है। बस फटाफट से ऑप्शन मैच करो, there is D rainy D and not cold D, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। बाकी फटाफट ऑप्शन मैं आपको वैसे चेक करवा देता हूँ। For all D rainy D and not cold D, इसका मतलब every day is rainy day and it is not cold, तो बिल्कुल बकवास बात है ये। अच्छा नेक्स्ट क्या है, for all D not rainy D implies, uh, cold D, तो इसका मतलब if, if day is not rainy then it is cold, ठीक है। अच्छा next, there exist D rainy D implies cold D, तो मैं आपको वैसे काफी बार बता भी चुका हूँ देयर एग्जिस्ट के साथ इम्प्लीकेशन बिल्कुल मीनिंगलेस होता है, तो हम इसको ज्यादा चेक करने की जरूरत नहीं, आप इसको वैसे ही छोड़ सकते थे कंफर्टेबली, ठीक है। ओके, तो फाइनली हमारा डी ऑप्शन करेक्ट है, ओके ठीक। 2019 का क्वेश्चन देखो, for all x for all z, z slash x, तो स्लैश का मीनिंग इन्होंने बता रखा है, ए स्लैश बी है, a divides b and here a and b are integers, तो हमारी सारी बात इंटीजर्स के लिए हो रही है, हमें यहाँ से इनडायरेक्टली ये भी समझ में आ चुका है। अब हम क्या कह रहे हैं, for all x for all z, तो वही बात है नेस्टेड लूप वाली बात है ना, तो फॉर ऑल एक्स मतलब एक एक करके हम इंटीजर को पिक करेंगे और जिस भी इंटीजर को मैंने पिक कर लिया उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, फॉर ऑल जेड मतलब इन द सेंस हम सारे इंटीजर्स घुमा देंगे। जैसे मैंने कोई भी इंटीजर पिक कर लिया से 85, ठीक है, मैंने ये एक इंटीजर पिक कर लिया, इस इंटीजर को पिक करने के बाद अब मैं एक एक करके सारे इंटीजर्स की बात करूंगा, मतलब 1 2 3 4 5 एंड सो ऑन, हर एक इंटीजर की चेकिंग करूंगा और क्या बोलूंगा, z divides x, तो इंप्लीकेशन है ना, तो हम बोलेंगे कि if z divides x then z is equal to x और z is equal to 1। तो आपको देखते समझ में आ रहा होगा ये एक किस्म से प्राइम नंबर वाली बात है, है ना, this is about prime number. तो प्राइम नंबर कौन सा है भाई, हम x की चेकिंग कर रहे हैं ना, तो x is a prime number, ठीक है, समझ रहे हो। जो भी मैंने इंटीजर पिक किया है, इंटीजर पिक करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, for all z if z divides x means z is equal to x और z is equal to 1। मतलब अ-, अ-, अगर कोई भी इंटीजर इस इंटीजर को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब होगा कि वो इंटीजर या तो 1 हो या x हो, इसके अलावा कोई और ना हो, मतलब 1 हो या इटसेल्फ हो। तो 1 एंड इटसेल्फ दो ही फैक्टर्स हैं, दो ही फैक्टर का मतलब समझ गए प्राइम नंबर है, ठीक है। तो हम इनडायरेक्टली कह रहे हैं कि x is a prime number. अच्छा जी, इंप्लाइज दिस थिंग, तो इंप्लाइज मतलब अब हम क्या कहेंगे कि if x is a prime number then there exist a w, w greater than x, and अब w के बारे में देखो क्या कह रहा है, for all z, z divides w implies w is equal to z और z is equal to 1। तो w is equal to z को आप ऐसे लिख सकते हो, थोड़ा सा शायद आपको कंफ्यूज ना करिए तो मैं इसको ऐसे लिख लेता हूँ, z is equal to w, ठीक है। तो वही बात आएगी, there is w and उसके फॉर ऑल z, वही बात है, लूप चला रहे हैं हम लोग, z मतलब सारे के सारे इंटीजर्स की हम लोग लूप चलाएंगे और एक एक करके सारे इंटीजर की चेकिंग कैसे कह रहे हैं हम लोग, z divides w। तो अगर कोई भी इंटीजर इस w को डिवाइड करता है, इसका मतलब z या तो वही w ही हो, मतलब w itself हो, या फिर वो 1 हो, मतलब 1 और itself के अलावा, 1 और itself के अलावा इसका कोई और फैक्टर ना हो। That means what, w is also a prime number. तो यहां से हम लोग क्या कह रहे हैं कि w is prime, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या बोल के हैं, x is prime। तो हम इसको पूरा फॉर्मूला को कैसे पढ़ेंगे, if x is prime number then there exists a w which is also prime number and it is greater than x, क्योंकि हमने बोला ना w greater than x, तो इसका मतलब अब आपको क्लियर हो गया होगा। हम इस सेंटेंस को पूरा पढ़ते हैं कि if x is a prime number then there exists a prime number greater than the given prime number, बस हम ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। और ये तो आपको आई थिंक पता होगा, ये तो बिल्कुल फंडामेंटल थ्योरम है मैथमेटिक्स के अंदर कि कोई भी आपके पास प्राइम नंबर है तो उससे एक बड़ा प्राइम नंबर जरूर आपको मिलेगा ही मिलेगा, चाहे कितना भी बड़ा प्राइम नंबर सोच लो, उससे बड़ा एक और प्राइम नंबर एग्जिस्ट करेगा ही करेगा, ये मैथमेटिकली प्रूवन बात है, ठीक है। ओके, तो चलो भाई, अब इन्होंने पूछा है कि ये फॉर्मूला या ये स्टेटमेंट किस किस सेट के लिए वैलिड है, मतलब हमें बताना है कि किस किस सेट पे ये डेफिनेशन चलेगी और किस पे नहीं चलेगी। देखो भाई, सेट 1 में हमने क्या रखा है, एक फाइनाइट सेट लिया है, तो आपको यहीं से समझ में आ जाना चाहिए। फाइनाइट सेट में देखो 1 टू 100, सिर्फ 100 एलिमेंट्स है ना, तो मैंने क्या कहा है कि अगर कोई भी प्राइम नंबर होगा तो उससे एक बड़ा प्राइम नंबर जरूर मिलेगा, तो 100 तक ही हम जा रहे हैं, उससे आगे हम जा ही नहीं रहे, तो कोई भी 100 से बड़ा प्राइम नंबर होगा तो वो हमें नहीं मिलने वाला, समझ रहे हो। चलो मैं ऐसे बोलता हूँ, देखो भाई, पहले तो आप इसमें से सबसे बड़ा प्राइम नंबर निकालो, तो हंड्रेड तो प्राइम नंबर है नहीं, ये तो आपको समझ में भी आ रहा होगा देखते ही। नाइनटी नाइन भी प्राइम नंबर नहीं है, है ना, क्योंकि नाइन से डिवाइड हो रहा है। नाइनटी एट भी नहीं आएगा क्योंकि इवन नंबर है। नाइनटी सेवन देखो भाई, नाइनटी सेवन प्राइम नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो नाइनटी सेवन प्राइम नंबर क्यों आ जाएगा, आप इसकी चेकिंग बड़े आराम से कर भी सकते हैं। अगर आपको नहीं पता तो वैसे मैं आपको एप्टीट्यूड में ये सब बताऊंगा। नाइनटी सेवन का ना आप स्क्वायर रूट निकालो, नाइनटी सेवन का स्क्वायर रूट नाइन पॉइंट समथिंग आएगा, है ना, जो भी आएगा, तो आप अप्रोक्सीमेटली टेन मान लो, ठीक है। तो अब हमें बस टू टू टेन इन सब नंबर्स की चेकिंग करनी है, इससे आगे मेरे को चेकिंग नहीं करनी पड़ेगी। मतलब इन द सेंस दो से लेकर दस तक अगर कोई इसका नाइनटी सेवन का फैक्टर आ गया तो बात ठीक है, इसके आगे मेरे को चेकिंग करने की जरूरत नहीं है। अगर कोई फैक्टर आएगा तो ये प्राइम नंबर नहीं होगा। अगर कोई भी दो से लेकर दस तक कोई फैक्टर नहीं आया नाइनटी सेवन का, तो हम सीधा डिक्लेयर कर देंगे कि ninety seven is a prime number, ठीक है। ये सब चीजें मैं आपको एप्टीट्यूड में समझाऊंगा अगर आपको नहीं पता तो। वैसे पता होना चाहिए, बहुत बेसिक बेसिक सी बातें हैं, ठीक है। चलो भाई, टू से तो नहीं जाएगा, थ्री से भी नहीं जाएगा। थ्री से क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि नाइन प्लस सेवन इज सिक्सटीन, तो sixteen is not divisible by three. ये आपको पता होगा ना, sum of the digit must be divisible by three. Three की डिविजिबिलिटी का LOGIC क्या होता है, sum of the digits must be divisible by three. तो nine plus seven is sixteen, sixteen is not divisible by three, तो मतलब समझ जाओ नाइनटी सेवन डिविजिबल नहीं होगा थ्री से। अच्छा जी, उसके बाद फोर से तो ऑब्वियसली नहीं जाएगा, जब टू से नहीं गया तो फोर से जाने का कोई मतलब ही नहीं है। फाइव से भी नहीं जाएगा क्योंकि नाइनटी सेवन है, तो फाइव के लिए क्या होता है भाई, लास्ट डिजिट जीरो या फाइव होने चाहिए, इसके अलावा कोई नहीं होनी चाहिए। तो लास्ट डिजिट हमारी सेवन है इस नंबर की, तो फाइव से भी नहीं जाएगा। उसके बाद सिक्स से जाने का भी कोई LOGIC नहीं क्योंकि थ्री से नहीं गया है। सेवन से भी नहीं जाएगा, आप चेक करके देख लेना इसको, न, आपको नजर ही आ रहा होगा ना कि सेवन बंदा सेवन तो टू बचेगा, और twenty seven is not divisible by seven, I think आप देख, देख सकते हो। उसके बाद एट से भी नहीं जाएगा क्योंकि टू से नहीं गया तो एट से कोई मतलब ही नहीं है। और नाइन से भी नहीं जाएगा क्योंकि थ्री से नहीं गया तो फिर नाइन से जाने का कोई मतलब ही नहीं है। टेन से तो वैसे नहीं जा रहा क्योंकि टेन के लिए क्या होता है भाई, लास्ट डिजिट जीरो होनी चाहिए, ठीक है। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि ninety seven is the prime number. अच्छा जी, तो यहाँ से हमने बस एक चीज और भी सीख ली कि प्राइम नंबर की चेकिंग कैसे करते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये एप्टीट्यूड में आ सकता है क्वेश्चन। ओके, तो नाइनटी सेवन और रादर डिविजिबिलिटी के बहुत क्वेश्चन आते हैं कि ये नंबर डिविजिबल होगा या नहीं होगा, नंबर ऑफ डिवाइजर्स कितने हैं, नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हैं, ये सब क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, तो वो सब मैं आपको एप्टीट्यूड में आराम से डील करवाऊंगा इन सब चीजों से, ठीक है। ओके, तो चलो ठीक है भाई, नाइनटी सेवन हमारे पास सबसे बड़ा इसमें प्राइम नंबर आया है, तो अब नाइनटी सेवन से बड़ा जो भी प्राइम नंबर होगा वो यहाँ पे मिलेगा ही नहीं, क्योंकि नाइनटी सेवन से बड़ा आई थिंक वन जीरो वन होगा ना, one zero one is a prime number, आप चेक कर लेना। तो वन जीरो वन क्योंकि टेन तक देख लेना, किसी से भी डिवाइड नहीं होगा। हाँ जी, तो वन जीरो वन सेट में नहीं है ना, तो वही बात खत्म हो गई। डेफिनेशन हमारे पास यहाँ नहीं चली है, जो भी हमारे पास फॉर्मूला गिवन था या जो भी स्टेटमेंट थी, ये स्टेटमेंट सेट वन पर नहीं चली है क्योंकि नाइनटी सेवन से बड़ा एक प्राइम नंबर है वन जीरो वन जो कि सेट में नहीं है, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। सेट टू क्या है, set of all positive integers. तो set of all positive integers पे ये डेफिनेशन बड़े आराम से चल जाएगी, क्योंकि आप कोई भी, क्योंकि पॉजिटिव इंटीजर्स तो इनफाइनाइट सेट है ना, तो इनफाइनाइट सेट है तो आप कितना भी बड़ा प्राइम नंबर ले लो उससे एक बड़ा प्राइम नंबर हमें मिलता ही मिलेगा, मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। ओके, तो ठीक है भाई, सेट टू पे डेफिनेशन चल रही है। सेट थ्री की बात करते हैं, सेट ऑफ ऑल इंटीजर्स। तो सेट ऑफ ऑल इंटीजर के लिए भी ये चलेगा चलेगा, क्यों? क्योंकि आपको मन में शायद ये डाउट आ सकता है कि सेट ऑफ ऑल इंटीजर कह रहे हैं तो उसमें नेगेटिव इंटीजर भी आ रहे हैं, तो आने दो नेगेटिव इंटीजर। नेगेटिव इंटीजर हमें पता है प्राइम नहीं होते, बट मैंने डेफिनेशन में क्या कहा है कि if x is a prime number then there is a prime number greater than the given prime number. तो अब जो भी आप नेगेटिव नंबर पिक करोगे वो प्राइम होगा ही नहीं, तो अगर प्राइम है ही नहीं तो फिर हम आगे चेकिंग ही क्यों करेंगे, समझ में आ रहा है? देखो मैं आपको इस चीज काफी बार बता चुका हूँ, p implies q में if p is true then q must be true ना, if p is false तो हमें q की चेकिंग करने की जरूरत नहीं है, हम ट्रिवियली बोल देते थे कि p implies q is true, ठीक है। तो आपको ये सब याद आ रहा होगा, मैं बहुत बार बता चुका हूँ, तो मैं इसको बहुत ज्यादा नहीं खींचता। तो आपको समझ में आ रहा होगा नेगेटिव प्राइम नंबर, सॉरी जो नेगेटिव नंबर्स होंगे वो प्राइम कभी होते ही नहीं है, तो हमें नेगेटिव नंबर की इंडायरेक्टली चेकिंग ही नहीं करनी है, क्योंकि हमने यहीं पे बोल दिया कि if x is prime then there is a prime number greater than the given prime number, है ना। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हमें पहले देखना होगा कि वो प्राइम हो, हम पहले चेक करेंगे कि अगर वो प्राइम निकला तो फिर मैं आगे बढ़ के बोलूंगा कि उससे बड़ा कोई प्राइम नंबर हमें मिलना चाहिए। अब जब हमें गिवन नंबर प्राइम मिला ही नहीं है तो फिर हम आगे उसकी बढ़ के चेकिंग करने की हमें जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो हम नेगेटिव नंबर को सिंपली यहाँ पे इग्नोर कर सकते थे। तो फाइनली सेट थ्री के लिए भी डेफिनेशन ट्रू है। तो फाइनली ऑप्शन क्या आएगा भाई, set two and set three के लिए ये डेफिनेशन ठीक है। ओके चलिए ठीक है, थैंक यू।